Professor Kalinga में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं हमारी इंडिया टीम जो कि तेरह साल के बाद फाइनली फाइनली नॉकआउट में क्वालिफाई किया है। बहुत ही बहुत ही नो मतलब हिस्ट्री मेकिंग है, जो कि मैंने बताया था जब प्री matchpreview मैंने बनाया था Myanmar के अगेंस्ट में, इसे हिस्ट्री इन मेकिंग कि भाई एक डिकेड के बाद हमारी इंडिया टीम जो है क्वालिफाई कर रही है नॉकआउट पे Asian गेम्स के लिए। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। ये अचीवमेंट एक छोटा मोटा अचीवमेंट नहीं है। और जिस तरीके से इंडियन टीम रिसेंटली परफॉर्म कर रही है, आप देखोगे नौ तीन ट्रॉफी जीत जीतने के बाद किंग्स कप में हम लोग ऑलमोस्ट इराक को हराने वाले थे और अब हम लोग जा रहे हैं एशिया के लिए, Asian गेम्स में हम लोग क्वालिफाई कर रहे हैं टू द नॉकआउट। अब खेलेंगे हम सऊदी के अगेंस्ट में, जो कि टफ है, बट दैट्स फाइन यार, हमें तो टफ चीजों से ही अब प्यार करना चाहिए, क्योंकि हमें टॉप टेन टीम बनना है इंडिया का, एशिया का, तो हमें ऐसे मैचेस को डरना नहीं है, ऐसे मैचेस को हमें जीतने की ख्वाहिश रखना है। अब जीतेंगे हारेंगे that's a different story, but put up a best show हमें करना है एंड आई होप कि हम लोग करेंगे। बट ठीक है, अभी बात करते हैं कि हमारी जो Asian गेम्स की तीन मैच रही है कैसी रही है। देखिए, हम चाइना के अगेंस्ट में जब खेल रहे थे हम थके हुए थे, हम लोगों को कुछ ट्रेनिंग व्रेनिंग नहीं था, कुछ मतलब जो लोकल प्लेयर्स जैसे लोकल टूर्नामेंट खेलते हैं ना उस तरीके से है कि मैच के लिए तीन बजे मैच है, दो बजे पहुँचते हैं और हम मैच खेलते हैं, और उस तरीके से कुछ इंटरनेशनल लेवल पे हो रहा है, जो कि बहुत दुखद बात है। और चाइना के गेम में फर्स्ट हाफ बहुत बढ़िया था, पर सेकंड हाफ पे हम लोग पूरी तरीके से गेम हाथ से खो बैठे और फाइव वन से हम हारे। सेकंड मैच था बांग्लादेश में, जहाँ पे एक्सपेक्टेशन थोड़ा हाई था indian फैन के तरफ से कि भाई ये मैच तो अच्छा खेलेंगे, but we didn't do well. But penalty thanks to Sunil sir, we get a goal and also credit to Gurkirat for doing a fantastic job, Miranda did well. तो डिसेंट गेम था सबके तरफ से और हम लोग वो मैच कैसे भी हो सर्वाइव करके जीत गए, और वो पेनल्टी गोल था, नॉन ये ओपन प्ले से नहीं। फिर आज हम Myanmar के साथ खेले थे, यहाँ पे भी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई था कि भाई ये तो डोमिनेट मैच खेलेंगे। फर्स्ट हाफ हमने खेला और हमने गोल मारा और हम लग रहा था कि हम ये मैच को आराम से जीतेंगे, बट सेकंड हाफ अब आए, अगेन सेम चाइना वाला सीन था कि हम लोग गेम पे out of out of game थे, पूरा अटैक बन रहा था Myanmar का। One sixtieth rank team is creating attacks like a no, मतलब कुवैत जैसा खेल रहा था भाई, कुवैत की स्ट्रॉन्ग टीम जैसे खेलती है ना वैसा खेल रहा था भाई, अटैक पे अटैक, अटैक पे अटैक, अटैक पे अटैक। और बाद में एक अटैक आया और एक क्रॉसेस आया और एक क्रॉसेस में हमारे गेलो जो हमारे odisha fc के डिफेंडर है वो मिस्टेक किए, कीपर भी मिस्टेक किया और वहाँ हो गया स्कोर, जो कि ओपन प्ले से, मतलब हम बांग्लादेश के अगेंस्ट में भी ओपन प्ले से गोल नहीं मार पाए और हमने यहाँ पे भी Myanmar के अगेंस्ट में भी ओपन प्ले से गोल नहीं मार पाए, और दोनों की रैंकिंग हमसे नीचे है। और हम अभी भी बोलेंगे कि हमारे सीनियर प्लेयर नहीं थे, हमारे टॉप प्लेयर नहीं थे, इसलिए हुआ है भाई, हमारे डिफेंस में दो-दो सीनियर प्लेयर हैं। सो ये देखो, हम ब्लेम दे सकते हैं और हम एक्सक्यूज दे सकते हैं, बट do you think कि अब टाइम है एक्सक्यूज देने के लिए? We are going to the qualifier, sorry, no quarter final, pre quarter final to no Saudi. So let's don't give any excuses, let's work on it and let's do the best and get the result. And hopefully मैं हम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि सऊदी के अगेंस्ट में हम रिजल्ट निकालें, क्योंकि सऊदी का आप रिकॉर्ड देखोगे अंडर ट्वेंटी थ्री की, अभी उन्होंने तीन मैच खेला है, एक ही गोल कंसीड किया है।
जस्ट वन गोल, और बाकी उन्होंने मारा है छह गोल, वो भी वियतनाम एंड मंगोलिया के अगेंस्ट में। सो मंगोलिया को मैं इतना सीरियसली लूँगा नहीं, बट वियतनाम के अगेंस्ट में उन्होंने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है। So India, it is going to be tough against Saudi, it will be very tough. 75 five around के रैंकिंग के टीम है, एशिया के टॉप टेन टीम में आती है सऊदी, तो उसके अगेंस्ट में खेलना इतना ईजी नहीं होने वाला है, but but we can do it, we are Indians, focus on our game, that's it, bye bye.